हेलो, मैं शिल्पी आप सबका अपने चैनल में फिर से एक बार स्वागत करती हूँ। और आज यहाँ पर हम एक और लेक्चर लेकर उपस्थित हुए हैं जिसमें हम आज इंटरनेशनल का जो भी वन ईयर का CRENT AFFAIRS है, जिसमें हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध, उसके अंतर्गत के कुछ टॉपिक्स, इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण को हम देखेंगे। तो काफ़ी हद तक यानी कि 95% हम इस किताब को कर चुके हैं, 97% मैं बोलूँगी, बाकी का 3% कल के लेक्चर में आपको मिल जाएगा। यानी कि आज ये लेक्चर 22 और कल एक और लेक्चर आएगा 23, ठीक है। तो उसमें पूरा आपका आई दृष्टि कवर हो जाएगा। इसके बाद हम एक दो एक आध दिन के अंदर क्या करेंगे कि हम जो दृ-, आई दृष्टि की जो, अ, देखेंगे, ये जो किताब है इस पर बेस्ड जितने भी एमसीक्यू बन सकते हैं उन सबको हम देखेंगे, उनसे हल करने की कोशिश करेंगे, ताकि जो भी आपने अब तक पढ़ा है उसकी समझ जाए कि उसे कैसे प्रश्न बन सकते हैं, उन प्रश्नों की प्रकृति क्या हो सकती है। इन सब चीज़ों को हम आने वाले लेक्चर्स में समझेंगे एमसीक्यूज़ के थ्रू। तो फिलहाल जिसने भी अभी तक 22 लेक्चर्स तक नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके उन लेक्चर्स को धीरे-धीरे डेली देखिए। इसके बाद ही आप जब एमसीक्यूज़ की सीरीज़ आएगी इस बुक के बेस पर, तब आप उसको करिएगा, ठीक है। तो आज हम यहाँ पर इंटरनेशनल रिलेशंस में काफ़ी हद तक चीज़ें कवर करने वाले हैं। तो कह सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य का पार्ट 1 है ये बेसिकली। जो बच्चे नए हैं मुझे नहीं जानते, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम चैनल पर, ये मेरा telegram ग्रुप है, आप यहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। कोई क्वेरी है, कोई प्रश्न है, कोई समस्या है जो नहीं समझ आ रहा, आप मुझसे डायरेक्ट यहाँ पर पूछ सकते हैं। वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक करें, वीडियोस को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। चलिए आगे बढ़ते हैं। पेज नंबर 53 पे जब आप देखेंगे तो आपको ये टॉपिक मिलेगा अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य का, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं, एक सेकेंड रुकिएगा आप, जब तक ये पेज खोलिए और देखिए इसमें, अ, काफ़ी मतलब आप देखेंगे ऑलमोस्ट सारे टॉपिक्स कवर हो चुके हैं, बस अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य वाला जो है अंतर्राष्ट्रीय, अ, CRENT AFFAIRS का उसका बस रह गया, जिसमें आज हम पहला टॉपिक पढ़ने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंध, ठीक है, इंटरनेशनल रिलेशंस को हम यहाँ पढ़ेंगे। क्लियर है। अब सबसे पहले यहाँ कह रहा है भारत और केन्या के संदर्भ में, तो ये क्यों महत्वपूर्ण, क्यों महत्वपूर्ण है? देखिए क्या हुआ है कि केन्या के जो राष्ट्रपति हैं विलियम समोई रूटो, ये भारत की राजकीय यात्रा यानी कि स्टेट विजिट पर ये आए थे। तो केन्या ने वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन यानी कि ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने की घोषणा की है। तो केन्या ऐसा देश है जिसने ग्लोबल बायो, बायोफ्यूल अलायंस और इंटरनेशनल, अ, सोलर अलायंस यानी कि आईएसए और आप देखेंगे जीबीए, ठीक है, इन दोनों पर जो है इसमें शामिल होने के लिए इसने, अ, घोषणा की है। यहाँ पर ये ध्यान रखना है। इसी के साथ साथ आप जब नीचे आएंगे ना, इसमें याद रखना कि भारत और केन्या के, अ, जो केन्या है उनके राष्ट्रपति जब राजकीय यात्रा पर आए थे तो उन्होंने इस दौरान बताया कि वो भी जो है, यहाँ पर वैश्विक जैव ईंधन गठ, गठबंधन और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में अपनी शामिल होने की घोषणा इन्होंने की है। ठीक है, और भी एमओयू हुए, लेकिन आपके लिए सिर्फ यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ तंजानिया की जब अगला टॉपिक यहाँ पर भारत और तंजानिया की बात करेंगे तो तंजानिया के जो राष्ट्रपति हैं वो यहाँ पर देखिए क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तंजानिया के जो राष्ट्रपति हैं इनका नाम है सामिया सुलुहू हसन। ये इंपॉर्टेंट क्यों है यहाँ पर? क्योंकि तंजानिया की पहली राष्ट्रपति हैं ये, ठीक है, तंजानिया की पहली राष्ट्रपति हैं सामिया सुलुहू हसन, ठीक है। और ये पहली भारत यात्रा पर तंजानिया की ऐसी राष्ट्रपति जिन्होंने पहली भारत यात्रा की है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और आप देखेंगे इसमें क्या इंपॉर्टेंट है कि जी ट्वेंटी समूह में अफ्रीकी संघ में शामिल होने के बाद किसी अफ्रीकी राष्ट्राध्यक्ष की पहली भारत यात्रा है और इसकी राष्ट्रपति कौन है? सामिया सुलुहू हसन। और ये तंजानिया की पहली राष्ट्रपति, महिला राष्ट्रपति हैं, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। बताया था ना कि पहला हो या फिर अब देखेंगे किसी आ, कह सकते हैं जैसे अनुसूचित जनजाति का हो, अनुसूचित जाति का हो, या फिर हम कह सकते हैं जो अल्पसंख्यक वर्ग के अंतर्गत आते हैं उससे संबंधित है, तो वो महत्वपूर्ण हो जाता है करंट के अफेयर से, CURRENT AFFAIRS के उससे, ठीक है। अब यहाँ पर आप ध्यान देंगे फरवरी 2024 में जो सूरजकुंड में फरीदाबाद में आप देखेंगे सूरजकुंड मेला लगता है, उसमें तंजानिया को भागीदार देश बनाने का निमंत्रण दिया गया है, पहली चीज़। इसके बाद जैसे हमने यहाँ पर देखा था केन्या को वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन में शामिल होने की इसने घोषणा की, उसी तरह तरह से तंजानिया ने वैश्विक ईंधन गठबंधन में शामिल होने की घोषणा की है। तो बेसिकली जो ग्लोबल जो ग्लोबल फ्यू, फ्यूल अलायंस है आपका, ठीक है, ग्लोबल फ्यूल अलायंस है, इसमें कौन-कौन से देश ने शामिल होने की घोषणा की है? एक तंजानिया ने की, तंजानिया ने की है और दूसरी केन्या ने की है, ठीक है, दूसरी केन्या ने की है, तो नाम याद रखना है। और केन्या ने एक जगह और शामिल होने की घोषणा की, वो है आपका आईएसए, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय सोलर गठबंधन यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप आएंगे भारत और ग्रीस, तो ये इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि देखेंगे कि अच्छा दो तीन चीज़ें याद रखनी है। जिस जिस देश ने जिस जिस देश को आमंत्रित किया है, है ठीक है, उन उन्होंने यहाँ पर देखेंगे कि जैसे मोदी जी को आप कई जगह देखेंगे, हमारे प्रधानमंत्री को अपने किसी टाइटल से नवाजा है, वहाँ पर कोई विशेष टाइटल होता है उनसे नवाजा गया है, उनसे सम्मानित किया गया है। उन उन देश के टाइटल्स को याद रखना है कि पहली बार नवाजा गया है भारत के किसी प्रधानमंत्री को या कई बार दिया जा चुका है, तो उन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है। जैसे कि अभी हम देखेंगे भारत और ग्रीस, देखिए जो पिछले 40 वर्षों में किसी भारतीय प्रधानमंत्री की पहली ग्रीस यात्रा थी। इससे पहले जो ग्रीस या, ग्रीस यात्रा की थी वो इंदिरा गांधी ने 1983 में की थी, ठीक है। उसके बाद से 40 वर्षों के बाद अब प्रधानमंत्री मोदी ने वहाँ पर ग्रीस की यात्रा की है। अब जब वो वहाँ पर गए तो उनको क्या हुआ है कि मोदी जी ने एथेंस स्थित टॉम ऑफ अननोन सोल्जर पर यहाँ पर श्रद्धांजलि अर्पित की, तो ये ध्यान रखना है। उपाधि बाद में देखेंगे कि टॉम ऑफ अननोन सोल्जर श्रद्धांजलि इन्होंने अर्पित की नरेंद्र मोदी ने, तो ये किससे संबंधित है? ग्रीस से संबंधित है। हो सकता है डायरेक्ट स्टेटमेंट में पूछ ले टॉम ऑफ अननोन सोल्जर किससे संबंधित है? ग्रीस से संबंधित। अब ये क्या था, यहाँ पर क्या था कि अलग अलग युद्धों के दौरान मारे गए ग्रीस के सैनिकों को समर्पित एक स्मारक बनाया गया है।
टॉम ऑफ अननोन सोल्जर जो कि ग्रीस से संबंधित है, ठीक है। आप जब इसी क-, क-, नीचे पढ़ेंगे इसी लाइन में तो 25 अगस्त 2030 को ग्रीस की जो राष्ट्रपति कैटरीना सकेला रोपोलो, या तो नाम याद रख लीजिए वरना अपनी जो एक्ट्रेस है उनके बेस पे भी आप इसको याद रख सकते हैं। ग्रीस की जो राष्ट्रपति कैटरीना, इन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को the grand cross of the order of honour से सम्मानित किया है। तो the grand cross of order of से सम्मानित किया किसके? ग्रीस के राष्ट्रपति ने। किसको? भारत के प्रधानमंत्री को, ठीक है। यहाँ तक क्लियर रहेगा, ये ज़रूर याद रख लेना। अभी जितना भी हम पढ़ेंगे उसमें ऐसी किस, अ, स-, सम्मान से सम्मानित किया गया है वो ध्यान रखना है, क्योंकि वहाँ से प्रश्न बहुत बनने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, इसलिए इसको 5 स्टार दे दीजिए यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद श्री मोदी ये ऐसे व्यक्ति हैं सम्मान प्राप्त करने वाले पहले विदेशी शासनाध्यक्ष हैं। तो जो हम अपने देश के प्रधानमंत्री वो पहले विदेशी शासनाध्यक्ष हैं जिनको ग्रीस का ये, अ, ग्रीस का जो है सम्मान से, अ, वहाँ का जो the grand cross of the order of honour है उससे सम्मानित किया गया अपने प्रधानमंत्री को, जो वहाँ पर पहले विदेशी शासनाध्यक्ष हैं। यहाँ तक क्लियर है, ये नाम ज़रूर याद रखना है, इसको मैं हाईलाइट कर देती हूँ, the grand cross of the honour, order of the honour जो ग्रीस से संबंधित है, ठीक है। भारत और यूएई, अब भारत और यूएई क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप देखेंगे यहाँ पर U N F triple C COP twenty eight के अध्यक्ष सुल्तान अहमद अल जावेर से मुलाकात यहाँ पर हुई है और ये सम्मेलन हुआ था उसके दौरान, ठीक है। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि इन, अब जब वहाँ सम्मेलन हुआ तो उनके बीच कोई समझौता हुआ होगा कुछ ना कुछ, तो जैसे एम यू का उद्देश्य था अबू धाबी, यहाँ पर जो आई I T Delhi है उसके परिसर की स्थापना यूएई अबू धाबी में स्थापित करना है। तो ऐसा नहीं है कि दिल्ली पहला ऐसा कैंपस है जिसको विदेश में खोला जा रहा है, ठीक है, विदेशी, विदेश में जाके कैंपस खोला जा रहा है, बल्कि आप देखेंगे आईआईटी दूसरा प्रौद्योगिकी संस्थान है जो विदेशी परिसर में स्थापित किया जा रहा है। कहाँ पर? अबू धाबी में। इससे पहले कौन सा था? मद्रा, आईआईटी मद्रास था, जो पहले आप देखेंगे जंजीबार यानी कि तंजानिया में स्थापित किया गया था, ठीक है। आईआईटी मद्रास सबसे पहले जंजीबार तंजानिया में स्थापित किया गया था, ठीक है। इसके बाद अब प्रेजेंट टाइम में क्या है, आईआईटी दिल्ली जो कि अबू धाबी में स्थापित किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर बस इतना हमें याद रखना है, इसलिए इंपॉर्टेंट। तो पहला हमारा आईआईटी मद्रास है, दूसरा हमारा आईआईटी दिल्ली है। फिर इसके बाद इसी में आगे आएंगे इसी पेज पर भारत और फ्रांस के विषय में यहाँ पर क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखेंगे कि इमैनुअल मैक्रो जो राष्ट्रपति है फ्रांस के, वो 2024 में इनको हमारा जो, अ, अ, गणतंत्र दिवस था उसमें ये गणतंत्र दिवस पर इनको, अ, आमंत्रित किया गया था अतिथि के रूप में। हालांकि और भी लोग आए थे लेकिन इनको भी आमंत्रित किया गया था। और यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है कि इन्होंने, अ, पैर, अ, प-, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को grand cross of the lease, uh, legion, uh, legion of honour, grand cross of the legion of honour से सम्मानित किया। अब देखिए दोनों में कॉन्ट्राडिक्टरी क्या है। जो ग्रीस में दिया गया है उसका नाम है, जो ग्रीस में नाम से सम-, ग्रीस में इनको सम्मानित किया था प्रधानमंत्री मोदी को, वो है the grand cross of order of honour, ठीक है। और इनका क्या है, grand cross of legion of honour, ठीक है। तो लीजन जहाँ पर आ जाएगा वहाँ समझ लेना कि इनको कहाँ पर फ्रांस में सम्मानित किया गया प्रधानमंत्री मोदी, मोदी को, ठीक है, फ्रांस में और इस ऑनर से सम्मानित किया गया। जहाँ पर ऑर्डर आ जाएगा वो ग्रीस से संबंधित है। तो ये दोनों में डिफरेंस आपको थोड़ा सा याद रखना होगा, क्लियर है।
अब यहाँ पर कह रहे हैं इससे इनको जो है नवाजा गया है। इसके साथ साथ यहाँ पर क्या है, भारत की स्वतंत्रता के बाद इस पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रधानमंत्री मोदी पहले भारतीय हैं। तो भारतीय स्वतंत्रता के पश्चात इस पुरस्कार से जो सम्मानित किया गया पहले हमारे प्रधानमंत्री हैं आफ्टर इंडिपेंडेंस, ठीक है। अब यहाँ पर और क्या बोल रहे हैं कि इस यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने फ्रांस के राष्ट्रीय दिवस यानी कि वेस्टिल दिवस जिसको बोलते हैं, फ्रेंच फ्रेंच नेशनल डे को वेस्टिल दिवस के अवसर पर पेरिस में आयोजित समारोह में मुख्य अतिथि के तौर पर ये वहाँ पर इन्होंने सेवा अपनी प्रतिभागिता दिखाई थी। तो वो दिवस कौन सा है? वेस्टिल वेस्ट दिवस है, फ्रेंच का नेशनल डे है। और ये भी वहाँ पर मुख्य अतिथि के रूप में गए थे, जैसे कि राष्ट्रपति इमैनुअल जो फ्रांस के हैं वो हमारे गणतंत्र दिवस पर आए थे उसी प्रकार से, ठीक है। इसके बाद नीचे आते हैं, यहाँ पर कह रहे हैं कि ये हमने देखा, इसके बाद देखेंगे जबकि फ्रांस में, ठीक है, इसी में देखेंगे जबकि यहाँ पर कह रहे हैं कि फ्रांस में, एक सेकेंड इसका पेज वो कहाँ गया है, इसी में लिखा था, जबकि फ्रांस में हैदराबाद आपको दिख रहा है क्या किधर, हाँ यहाँ पर है। जबकि आप देखेंगे ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हाईलाइट कर लेते हैं। फ्रांस हैदराबाद में ब्यूरो डी फ्रांस खोलने की घोषणा कर रहा है। क्या है? फ्रांस जो है हैदराबाद में ब्यूरो डी फ्रांस खोलने की घोषणा कर रहा है। और भारत का जो यूपीआई है, यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, देखिए फुल फॉर्म साथ में याद करते रहिए, जैसे पिन का भी full form R O R O पूछा गया था, कुछ इसी प्रकार से है। यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस के फ्रांस में प्रयोग पर सहमति बनी हुई है। इसके लिए भारत के एनपीसीआई यानी कि international payments limited, NPCI international payments limited और फ्रांस के लायरा कलेक्ट के मध्य समझौता। तो वहाँ का जो लायरा, जैसे यहाँ पर यूपीआई है ना, वैसे वहाँ पर लायरा कलेक्ट है, तो उनके साथ एक क्या हुआ है, एक समझौता पर हस्ताक्षर हुआ। इसके तहत फ्रांस, यूरोप और भारत के यूपीआई को कार्यान्वित किया जाएगा। तो यूपीआई की तो बहुत ज़्यादा तारीफ विश्व के हर कोने-कोने में हो रही है। जब बाहर से विदेशी आते हैं तो किस प्रकार से दो-दो रुपये तक का पेमेंट आप देखेंगे यूपीआई से किया जा सकता है, तो उसकी बहुत तारीफ तारीफ़ काबिल चीज़ भी है। तो उसके साथ ये एमओयू हस्ताक्षरित हुआ है और फ्रांस यूरोप के में भारत के यूपीआई को कार्यान्वित किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर इतना इंपॉर्टेंट है। तो देखेंगे कि हैदराबाद में ब्यूरो डी फ्रांस खोलने की बात की गई है, यूपीआई के और एनपीसीआई और फ्रांस के लायरा कलेक्ट को एम यू एम ओ यू हस्ताक्षर किया गया है। इनको फ्रांस में किस प्रधानमंत्री को अपने किस सम्मान से सम्मानित किया गया? Grand Cross of the Legion of Honour. और ग्रीस में किस नाम से सम्मानित किया गया था? The Grand Cross of Order of Honour. ठीक है, ऑर्डर और लीजन का बस डिफरेंस है, आप यहाँ पर ध्यान रखना, याद कर लेना। ठीक है, इसके बाद पेज नंबर फिफ्टी फाइव पर आते हैं। भारत और मिस्र में देखिए क्या इंपॉर्टेंट है। तो ये जो जनवरी 2023 में भारत के गणतंत्र दिवस समारोह पर मिस्र के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि के रूप में आए थे। मिस्र के राष्ट्रपति का नाम क्या है? अब्देल फतेह अल सीसी थे। तो ये 2023 में आए थे, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना। 2024 में जो आए वो है फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो और 2023 में जो आए वो मिस्र के राष्ट्रपति अब्दे अब्दुल फतेह अल सीसी हैं, अब्देल फतेह अल सीसी। ठीक है, बस इसमें इतना इंपॉर्टेंट है। नीचे आते हैं, इसी कड़ी में नीचे आएंगे तो यहाँ पर क्या है, प्रधानमंत्री को इन्होंने भी किस सामान से सम्मानित किया है, इन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ऑर्डर ऑफ द नाइल से सम्मानित किया है, ठीक है, ऑर्डर ऑफ द नाइल से सम्मानित किया है। तो ये यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ग्रीस में भी सम्मान से सम्मानित किया गया है, फ्रांस में भी, और यहाँ पर किसमें, मिस्र में भी। तो तीनों के नाम देश के लिख दीजिएगा, किस पद से सम्मानित किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, वो वहाँ पर लिख लेना, पूछा जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पाने वाले पहले भारतीय हैं जिनको मिस्र का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है, ऑर्डर ऑफ द नाइल. और 2022 में भारत और मिस्र के मध्य राजनयिक संबंधों की स्थापना पचहत्तरवीं वर्षगांठ में मनाई गई थी। इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट ऊपर की चीज़ है जो मैंने पढ़ा दिया है। अब भारत अमेरिका के संदर्भ में यहाँ पर क्या कह रहे हैं, तो भारत और अमेरिका के संदर्भ में आप यहाँ देखेंगे पेज नंबर 55 पे ही 21 जून को, यानी कि आपका इंटरनेशनल योगा डे, ठीक है, इसमें न्यूयॉर्क स्थित संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय के प्रतिष्ठित नॉर्थ लॉन में आयोजित नौवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस समारोह का नेतृत्व किया गया है। और इसका जो थीम थी ना, योग दिवस की थीम क्या थी, वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग, यानी कि योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग की बात कर रहा है। और मुख्यालय आयोजित ये सत्र रहा है, इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है, ठीक है। मोदी के नेतृत्व में जो संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में ये जो योगा सत्र रहा था, इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में जो है शामिल किया गया है, ठीक है। इसकी थीम याद रखनी, वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग, 21 जून को योगा दिवस मनाया जाता है। इसके बाद हम नीचे आएंगे, इसी में प्रधानमंत्री के साथ अमेरिकी यात्रा के दौरान भारत जो है आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला सत्ताईसवां देश बन गया। तो ये क्या है, आर्टेमिस समझौता है, ठीक है, आर्टेमिस समझौता जिसका सत्ताईसवां देश भारत अब बन गया है। इसका मतलब है कि भारत जो है, इससे क्या समझ आ रहा है, भारत क्या है, इसका फाउंडर जो है फाउंडिंग मेंबर नहीं है, भारत इसका फाउंडिंग मेंबर नहीं है, ठीक है, यानी कि इसके संस्थापक देशों में से नहीं है, क्योंकि सत्ताईसवां देश बना है। अब ये आर्टेमिस समझौता क्या है ये समझना है। ऐसे सिद्धांतों का एक समूह जिन्हें 21वीं शताब्दी में नागरिक अंतरिक्ष अन्वेषण यानी कि सिविल स्पेस एक्सप्लोरेशन की दशा दिशा प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। इसके आठ संस्थापक देश कौन-कौन से ये हैं जिसमें भारत नहीं है। तो आपसे हो सकता है स्टेटमेंट पूछा जाए कि आर्टेमिस समझौता किससे संबंधित है, ये अमेरिका भारत से संबंधित है समझौता, ठीक है, किससे संबंधित है, जिसमें 21वीं शताब्दी के नागरिक अंतरिक्ष अन्वेषण की दिशा प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। तो क्या भारत इसका संस्थापक देश है? नहीं है, संस्थापक सदस्य नहीं है, क्योंकि ये सत्ताईसवां देश है भारत, ठीक है। इसके बाद इसरो और नासा भूविज्ञान अध्ययन यानी कि अर्थ साइंस स्टडीज़ के लिए निसार यानी कि NASA ISRO synthetic aperture radar नामक संयुक्त उपग्रह मिशन को साकार करने की दिशा में प्रयासरत है, ठीक है। निसार क्या है, NASA ISRO synthetic aperture radar नामक संयुक्त उपग्रह मिशन को साकार करने की दिशा में यहाँ पर प्रयासरत है, ठीक है। भारत क्या है, खनिज सुरक्षा साझेदारी यानी कि मिनरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप की नवीनतम भागीदारी देश बन गया है। भारत क्या है, खनिज सुरक्षा साझेदारी का नवीनतम भागीदारी देश यहाँ पर बन गया है। तो दो तीन पॉइंट है जिनको आपको पढ़ लेना होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें क्या है, थोड़ा सा रीड कर लेना ताकि नज़रों से गुजरे, ये टॉपिक आपका अधूरा ना रहे। पेज नंबर 56 पे जब आप आएंगे, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, क्यों? देखिए इंडक्स एक्स क्या है, भारत अमेरिका रक्षा त्वरित परितंत्र पारिस्थितिकी तंत्र जो है जिसका नाम है Indux, India United State defence acceleration इसको इकोसिस्टम को लॉन्च किया गया। तो पूछ सकते हैं इंडक्स क्या है, तो भारत अमेरिकी रक्षा त्वरित पारिस्थितिकी तंत्र है और भारत अमेरिका से संबंधित है ये। एक्चुअल में क्या है ये पूरा यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण है। इंडस एक्स क्या है, ये दोनों देशों से संबंधित उद्योग के मध्य संयुक्त रक्षा प्रौद्योगिकी नवाचार और अत्यधिक अत्याधुनिक मॉडर्न रक्षा प्रौद्योगिकी के सह उत्पादन को सुगम बनाएगा। दूसरी चीज़ ये क्या है, इंडस एक्स क्या विश्वविद्यालयों, इंक्यूटर, इंक्यूबेटर, कॉर्पोरेटर, ठीक है, कॉर्पोरेट विचार मंच और निजी निवेश हस्ता हितधारकों का एक मंच प्रदान करता है। इसलिए पूरा टाइटल बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडस एक्स के ऊपर ही दो तीन पॉइंट्स दे देंगे तो याद रखना है कि ये विश्वविद्यालय, इंक्यूबेटर, कॉर्पोरेटर, विचार मंच और निजी निवेश हितधारकों का एक मंच है। ये दोनों देशों यानी कि भारत और अमेरिका के जो उद्योग है उसके बीच संयुक्त रक्षा प्रौद्योगिकी नवाचार और अत्याधुनिक रक्षा प्रौद्योगिकी के सह उत्पादन को थोड़ा सा सुगम और लिबरल बनाएगा। ठीक है, इसमें बस इतना इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। जिसको फाइव स्टार सेवन स्टार दिया वो बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत और सर्बिया में क्या इंपॉर्टेंट है आप देखेंगे इसमें नीचे जब आएंगे तो भारतीय राष्ट्रपति ने अपनी सर्बिया यात्रा के दौरान माउंट अवाला पर स्थित माउंट अवाला पर स्थित monument to the unknown hero पर श्रद्धांजलि अर्पित की है। तो आपसे हो सकता है पूछ लें कि monument to the अनो अननोन हीरो किससे संबंधित है, तो ये सर्बिया से संबंधित है। ठीक है, जैसे ग्रीस में हमने देखा था वैसे ये सर्बिया से संबंधित है। क्लियर है। भारत सूरीनाम, भारत सूरीनाम में देखेंगे कि सूरीनाम के जो राष्ट्रपति वो चंद्रिका प्रसाद संतोषी संतोखी हैं। इन्होंने इनके मध्य अपने राष्ट्रपति के मध्य जो है पारामारिबो जो इनकी सूरीनाम की राजधानी उसकी यात्रा करी है। और यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्या है कि सत्रहवीं जो भारत के सूरीनाम के राष्ट्रपति सत्रहवीं प्रवासी भारतीय दिवस के अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में आए थे। ठीक है, प्रवासी दिवस क्या इसके संदर्भ में कब मनाया जाता है, क्या आप बता सकते हैं इसको? ठीक है, और इस यात्रा के दौरान भारतीय राष्ट्रपति को सूरीनाम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand order of the chain of the yellow star, grand order of the chain of the yellow star प्रदान किया गया। किसको? अपने राष्ट्रपति को। ठीक है, यात्रा के दौरान भारतीय राष्ट्रपति को सूरीनाम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand order of the chain of the yellow star. तो क्या सम्मान है नागरिक सम्मान, किस देश का है और अपने देश में किसको उससे सम्मानित किया गया, राष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को, किसको, तो वो हमें थोड़ा सा ध्यान देना होगा। ठीक है, इसलिए इम्पोर्टेंट है ये। इसके बाद भारत और नेपाल के संदर्भ में जब हम यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड ने भारत की आधिकारिक यात्रा की है। अब जब ये यात्रा पर आए तो यहाँ पर कुछ समझौते भी हुए। समझौते क्या हुए? ऊर्जा व्यापार समझौते हुए। क्या इस समझौते के अंतर्गत अगले दस वर्षों में भारत नेपाल से दस हज़ार मेगावाट विद्युत ऊर्जा के आयात का लक्ष्य निर्धारित किया गया है।
और ये जो है मोतिहारी बिहार और अमेलखंज यानी नेपाल पेट्रोलियम पाइपलाइन के सकारात्मक प्रभाव को देखते हुए इस पाइपलाइन को चितवन यानी कि नेपाल तक ले जाने का निर्णय लिया गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किस, देखिए कोई अगर आधिकारिक यात्रा हो रही है ना तो एमओयू पर किस पे हस्ताक्षर किए गए उसके पीछे की पूरी स्टोरी क्या है, वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। ठीक है, इतना याद रखना है। इसके बाद आता है भारत और ऑस्ट्रेलिया। तो भारत ऑस्ट्रेलिया प्रधानमंत्री जो है, भारत ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंटोनो अल्बनीज है। तो ऑस्ट्रेलिया ट्रिपल ए देख लीजिए, ठीक है, ट्रिपल ए मतलब ए से ऑस्ट्रेलिया, भारत और ऑस्ट्रेलिया के भी ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंटोनी अल्बनीज है, ठीक है। तो इन्होंने क्या है कि ये भारत की पहली आधिकारिक यात्रा है इनकी, और यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, पहली भारत की यात्रा है। इसके बाद ये बॉक्स जो दिखेगा पेज नंबर 57 पर, ये महत्वपूर्ण है। डीकिन विश्वविद्यालय भारत में अपनी शाखा खोलने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय है। तो ये क्या है, ऑस्ट्रेलिया के डीकिन विश्वविद्यालय को भारत में अपनी अंतर्राष्ट्रीय शाखा खोलने की मंजूरी प्राप्त हो गई और पहला विदेशी विश्वविद्यालय है, ठीक है। डीकिन विश्वविद्यालय गिफ्ट सिटी यानी कि गांधीनगर गुजरात में अपनी अंतर्राष्ट्रीय शाखा परिसर की स्थापना करेगा। तो गिफ्ट सिटी गांधीनगर गुजरात में अपने अंतर्राष्ट्रीय शाखा परिसर की स्थापना करेगा डीकिन विश्वविद्यालय। तो डीकिन विश्वविद्यालय ऑस्ट्रेलिया से संबंधित है, हमें ये याद रखना है, तो आपका ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। इसके बाद भारत भूटान की अगर बात की जाए तो देखिए देखिए भारत और भूटान के संदर्भ में अब देखते हैं क्या विशेष है यहाँ पर। आप यहाँ पर मेनली अगर आप नीचे आएंगे भारत और भूटान के संदर्भ में तो जो है आपका देखेंगे यहाँ पर जो ये है ना, भूटान में भारत के सहयोग से मांगदेचू जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया गया है और ये हाल ही में भूटान को सौंप दिया गया है। एक तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप इसके बाद देखेंगे सीमा पार ये रेल लिंक यहाँ पर जो निर्माण शुरू किया प्रस्तावित है, ये रेल लिंक कहाँ से कहाँ तक होगा, ये कोकराझार असम को गोलेफू भूटान से जोड़ेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। ये भारत भूटान के मध्य पहला रेलवे लिंक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा रीड करके जाना है। भारत और इटली के संदर्भ में पहले तो इटली के प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी काफ़ी चर्चा में बनी हुई है, ठीक है। इसके बाद इनके साथ क्या है, मेलोनी ने आठवें रायसीना संवाद में मुख्य अतिथि के तौर पर यहाँ पर आई थी अपने भारत में, ठीक है। तो यहाँ पर बस इतना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आगे देखेंगे भारत और जर्मनी के संदर्भ में कुछ खास नहीं है। भारत और मिस्र के संदर्भ में अगर आप देखते हैं तो 2023 में आप देखेंगे मिस्र के राष्ट्रपति अब्दे अब्देल फतेह अल सीसी भारत का राजकीय यात्रा इन्होंने संपन्न की है और चौहत्तर चौहत्तरवें सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे पर ये सीसी जो मुख्य अतिथि के रूप में 2023 में आए थे, अभी हमने पहले भी देखा है, ठीक है। इसके साथ साथ ये पहला अवसर था जब गणतंत्र दिवस के अवसर पर मिस्र के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में निमंत्रित किया गया था, ठीक है। यहाँ पर बस इतना इंपॉर्टेंट है। भारत और बांग्लादेश के कॉन्टेक्स्ट में अगर देखें तो भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन का उद्घाटन किया गया है, ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखना है। इसके साथ साथ भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन का उद्घाटन यहाँ पर किया गया है। वहीं आप देखेंगे कि 2018 में ये आधारशिला जो है पाइपलाइन की रखी गई थी, ठीक है।
यहाँ पर यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है आई बी एफ पी, ठीक है, यानी कि इंडियन बांग्लादेश फ्रेंडशिप पाइपलाइन के बीच पहली सीमा पार ऊर्जा पाइपलाइन है ये। और इस बांग्लादेश को इन्होंने एक मिलियन एक मिलियन मीट्रिक टन प्रतिवर्ष उच्च स्पीड डीजल को परिवहन करने की क्षमता रखता है। और ये पाइपलाइन की लंबाई जो है 132 लगभग किलोमीटर होगी। और ये पाइपलाइन जो है नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड एनआरएल के सिलीगुड़ी स्थित विपणन टर्मिनल से बांग्लादेश पेट्रोलियम कॉरपोरेशन के पार्वतीपुर डिपो तक विस्तृत है। तो ये कहाँ से कहाँ तक विस्तृत होगी ये ध्यान रखना है। दो तीन चीज़ें यहाँ पर आपको अच्छे से पढ़ लेनी होगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बन सकता है, क्योंकि बांग्लादेश की बात हो रही है। तो ये पाइपलाइन जो है नुमालीगुड़ी रिफाइनरी लिमिटेड के सिलीगुड़ी स्थित विपणन टर्मिनल से बांग्लादेश पेट्रोलियम कॉरपोरेशन के पार्वतीपुर डिपो पर विस्तृत है ये, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर 58 पर जब आप आएंगे तो वहाँ पर आपको दिखेगा अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण देखेंगे, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण ये बी पार्ट है, इसमें देखें क्या क्या विशेष है। जैसे गरबा, ठीक है, अब गरबा किसको पता नहीं है कि गुजरात का नृत्य है, सबसे फेमस नृत्य है। तो यहाँ पर क्या है, ये अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के अंतर्गत इसको रखा गया है, यानी कि इंटेंजिबल के जो है सांस्कृतिक विरासत के अंतर्गत इसको रखा गया है, ठीक है। अमूर्त विरासत क्या होता है कि ऐसी परंपराएं सम्मिलित हैं जिन्हें देखा नहीं जा सकता। अमूर्त विरासत जिनको देखा नहीं जा सकता, जिन्हें हम अपने पूर्वजों से प्राप्त करते हैं, जबकि मूर्त विरासत क्या होता है, इसके अंतर्गत साक्षात देखी जा सकने वाली कला वस्तुएं शामिल होती है, जैसे स्थापत्य, मूर्ति, चित्र, ठीक है। अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में केवल पूर्वजों से प्राप्त परंपराएं शामिल नहीं होती, बल्कि इसमें ऐसी समकालीन ग्रामीण और शहरी परंपराएं भी शामिल होती हैं जिसमें विविध सांस्कृतिक समूह भी भाग करते हैं, ठीक है। तो अमूर्त और मूर्त विरासत में आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है यहाँ। इसके साथ साथ आप देखेंगे कि 2023 में मध्य कसाने बोत्सवाना में संपन्न हुई है अठा अठारहवीं वार्षिक बैठक जो है यूनेस्को की, ठीक है। यूनेस्को मतलब यहाँ पर देखेंगे यूनेस्को के बारे में थोड़ा पढ़ लेना, होमवर्क में आप यूनेस्को के बारे में थोड़ा पढ़ लेना है कि क्या है, इसका हेडक्वार्टर इत्यादि कहाँ पर है, थोड़ा देखना होगा आपको। इसमें क्या है, इसके इस बैठक के दौरान इक्यावन नई विरासतों को यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में रखा गया, जिसमें भारत की अगर बात करें तो इसके दौरान गुजरात के गरबा को मानव की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया गया है। और गरबा जो भारत की पंद्रहवीं ऐसी अमूर्त सांस्कृतिक विरासत, यानी कि चौदह अमूर्त सांस्कृतिक विरासतों को शामिल किया जा चुका है, उसमें शामिल किया जा चुका है, ठीक है। अब गरबा के बारे में अगर हम विशेष तौर पे बात करें तो गरबा क्या है, तो इसको गर्वो या फिर गरबा शब्द से निकला संस्कृत शब्द है गर्वधीप, ठीक है। गोलाकार छेद वाले मटके को गर्वों के नाम से जाना जाता है। ये मटका मटका मानव शरीर का प्रतीक माना जाता है और उसके अंदर जो जलता हुआ दिया होता है वो दिव्य आत्मा का प्रतीक माना जाता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि घूम घूम कर ये जो है नृत्य किया जाता है। और प्रेजेंट टाइम में भारत अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण के लिए अंतर सरकारी समिति का सदस्य है यहाँ पर।
और 24 सदस्यीय समिति में भारत का चुनाव 2022 में चार वर्ष के कार्यकाल के लिए किया गया है, तो यहाँ पर ये महत्वपूर्ण हो जाता है। अब भारत की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में पंद्रह कौन कौन सी विरासतें इसके अंतर्गत शामिल की गई हैं, जैसे रामलीला, पढ़ लेना है इसको एक बार, ठीक है, वैदिक मंत्रोच्चारण, कुटियट्टम, ठीक है, संस्कृत नाट्य कलाएं, रम्मन, मुडियट्टू, मुडियट्टू, कालबेलिया, छऊ नृत्य, लद्दाख का गौतम बौद्ध मंत्रोच्चार, ठीक है, संकीर्तन, पंजाब, पंजाब के गड़ियाल गुरु के ठटेरों द्वारा पारंपरिक रूप से पीतल और तांबे द्वारा बनाए गए बर्तनों की शिल्पकला को भी इसमें शामिल किया गया है, ठीक है। अब अंत में चार पांच देखें कौन से, योग को 2016 में, नवरोज यानी कि नववर्ष का उत्सव भी 2016 में, कुंभ मेला 2017 में इसमें शामिल किया गया, कोलकाता की दुर्गा पूजा को भी 2021 में, गुजरात का गरबा ये भी नवरात्रों के दौरान किया जाता है, 2023 में इसको शामिल किया गया है, ठीक है। तो 2023 में अगर बोला जाए भारत में ये अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में गरबा को शामिल किया गया है। आप ध्यान रखना है, जो जो चीज़ें मेन हाईलाइट की उनको बस विशेष तौर पे देखना है, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जलवायु परिवर्तन ये इंडेक्स जो 2024 का उसकी बात कर रहे हैं, और ये क्या है, CCPI climate change performance index, अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन नीति में पारदर्शिता को बढ़ाने के लिए एक स्वतंत्र साधन है। इंपॉर्टेंट क्या है कि ये सूचकांक जो है वो लाया गया है और इंडेक्स लाया गया है। ये इंपॉर्टेंट किस किस संदर्भ में, इसको यहाँ देखते हैं। देखिए यहाँ पर याद करने वाली चीज़ें क्या है कि 8 दिसंबर 2023 को कॉप 28 के दौरान, तो इससे क्या पता चला कॉप 28 का हुआ 8 दिसंबर 2023 के दौरान German Watch climate action network international, ठीक है, तथा न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट द्वारा संयुक्त रूप से जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक जारी किया गया। किस किस के द्वारा? German Watch climate action network international और न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट के द्वारा संयुक्त रूप से आपका क्या जारी किया क्या, क्या जारी किया गया है? CCPI climate change performance index, जो इसकी बात अभी हम कर रहे हैं, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा। इसके बाद सीसीपीआई 2024 में शीर्ष तीन स्थानों में कोई भी देश अपना स्थान नहीं बना सका, यानी कि इसकी जो टॉप टेन की लिस्ट जारी की गई है मान लीजिए, उसके अंतर्गत टॉप थ्री में कोई भी देश अपना स्थान नहीं बना सका। ऐसा नहीं है कि जिसने अंधों में काने राजे वाली स्थिति नहीं है कि जिसने अच्छा किया उसको टॉप थ्री में डाल दिया, उसका कुछ क्राइटेरिया है, उसके क्राइटेरिया को अगर वो वो देश फुलफिल नहीं करेगा तो उसको टॉप थ्री थ्री की लिस्ट में अगर वो नहीं है तो उसको उसके अंतर्गत उसको वो स्थान नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखना, हो सकता है आपसे पूछे जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में टॉप वन में, थ्री में, टॉप थ्री में भारत है, या मान लीजिए कोई भी देश का नाम दे, जबकि टॉप थ्री में कोई देश है ही नहीं, फोर से स्टार्ट है। अभी समझाएंगे कैसे। तो डेनमार्क ने क्या है, सीसीपीआई यानी कि जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में सर्वोच्च रैंक वाले देश के रूप में चौथा स्थान किया है। तो डेनमार्क फोर्थ पोजीशन पे है, क्योंकि पहले दूसरे तीसरे पे कोई है ही नहीं, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन देश कौन सा है? चीन है, और पिछले वर्ष ये इक्यानवे स्थान पर था। दूसरा सबसे बड़ा सी ओ टू का उत्सर्जक देश कौन है? अमेरिका है, जो कि सत्तानवे स्थान पर है, ठीक है। अब यहाँ पर आप ये देखा, इसके बाद ऊपर यहाँ की इसकी लिस्ट पे आएंगे।
ये जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में टॉप देश कौन से इसे चौथे नंबर पर डेनमार्क है, पहले याद रखना है। इसके बाद सातवें नंबर पर भारत है, ये विशेष तौर पर याद रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन जो सूचकांक है CCPI climate change performance index, उसमें भारत सातवें स्थान पर है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद सीसीपीआई 2024 ब्रिक्स देशों की अगर स्थिति देखी जाए तो भारत उसमें भी सातवें स्थान पर है, ठीक है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो भारत सातवें स्थान पर और ब्रिक्स देशों में भारत देखेंगे यहाँ पर अच्छी स्थिति में, यानी पहले स्थान पर अगर देखा जाए ब्रिक्स देशों में भारत है, यानी है तो सातवें पोजीशन पर, पर टॉप में वो भारत बना हुआ ब्रिक्स देशों की स्थिति में, ठीक है, बॉटम से मतलब नहीं है। इसके बाद जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 भारत को सातवां स्थान मिला हुआ है, हमने अभी उसको समझा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पेज नंबर 60 पर आते हैं, पेज नंबर 60 पर आते हैं, ये आपके इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर देखिए time person of the year, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर 2023 में इसको लाया गया था। और यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट है कि भारत की तरफ से पहली बार, ध्यान रखना है, अभी तक मात्र भारत की तरफ से पहली बार महात्मा गांधी को पहले और एकमात्र ऐसे भारतीय जिनको 1930 में टाइम पत्रिका ने पर्सन ऑफ द ईयर चुना था। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी को चुना गया है, लेकिन यहाँ पर किस, किस बेसिस पे, क्या नाम से इनको चुना गया है कि 2014 और 2016 के Time person of the year online readers poll का जो विजेता है, ऑनलाइन रीडर्स पोल के जो विजेता है वो प्रधानमंत्री भारत के नरेंद्र मोदी जी हैं, ठीक है। लेकिन पर्सन ऑफ द ईयर अभी तक सिर्फ भारत के महात्मा गांधी को पहले और एकमात्र व्यक्ति अभी तक जिनको चुना गया वो 1930 में था, ये इंपॉर्टेंट है। अब देखेंगे 1923 से जब से शुरू हुआ तब से 1930 में मात्र दिया और अब तक किसी को भी पर्सन ऑफ द ईयर ऐसे नहीं मिला है। ऑनलाइन रीडर्स पोल की अगर बात की जाए तो उसमें प्रधानमंत्री मोदी को पर्सन ऑफ द ईयर बोला गया है, विजेता घोषित किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि इसी प्रख्यात जो इनकी टाइम पत्रिका ने द साइलेंस ब्रेकर नामक समूह को पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया था, ठीक है। ये अब देखिए यहाँ पर अभी तक क्या हुआ, व्यक्ति को ये दिया जाता है, पहली बार ऐसा है कि जहाँ पर एक जो है समूह को, ग्रुप को टाइम पत्रिका ने पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया है। क्या, द साइलेंस ब्रेकर्स नामक समूह को किया है, जिसमें पत्रिका में केवल कवर पेज पर शामिल महिलाओं में टेलर स्विफ्ट को भी स्थान दिया गया था, ठीक है। अब ये साइलेंस ब्रेकर क्या है, तो साइलेंस ब्रेकर समूह ऐसा है जिसमें लोगों का प्रतिनिधित्व करता है जिसने, जिन्होंने अपने साथ हुए यौन दुर्व्यवहार के विरुद्ध आवाज़ उठाई हो, उस वो समूह को पर्सन ऑफ द ईयर से नवाजा गया है। और टेलर स्विफ्ट की जो बात कर रहे हैं वो टाइम के पर्सन ऑफ द ईयर के कवर पेज पर दो बार स्थान पाने वाली पहली महिला है जिन्होंने दो बार स्थान पाया टाइलर स्विफ्ट ने, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि पहली बार ऐसा हुआ है, ऐसे पहले व्यक्ति जिनको आ, कला के क्षेत्र में इसमें रखा गया है। कला के क्षेत्र में अपनी उपलब्धियों के लिए time person of the year घोषित होने वाली ये प्रथम व्यक्ति हैं। कौन? टेलर स्विफ्ट, जिनको पहली बार कला के क्षेत्र में Times person of the year के अंतर्गत उनको नवाजा गया है, ठीक है। अब टाइम पत्रिका के कुछ और प्रमुख श्रेणियों के विजेता घोषित है, जैसे सीईओ ऑफ द ईयर किसको द सैम ऑल्टमैन को, ये ओपन एआई के सीईओ हैं, ठीक है। एथलीट ऑफ द ईयर ये लियोनेल है, मेसी फुटबॉलर है।
Breakthrough of the year Alex Newell हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ही बस थोड़ा सा आपको पढ़ लेना होगा, क्लियर है। इसके बाद यहाँ पर आता है नदी डॉल्फिन के संरक्षण के लिए वैश्विक घोषणा, ठीक है। अब यहाँ पर नदी डॉल्फिन के लिए वैश्विक संरक्षण के लिए घोषणा है, वैश्विक संरक्षण की, क्योंकि हम अंतर्राष्ट्रीय प्राकरण की बात कर रहे हैं। पहली चीज़ आपको क्या समझनी है, आपको याद होगा पेज नंबर अगर 26 की अगर मैं बात करूँ, इसी किताब में पेज नंबर 26 में देखें गांगे डॉल्फिन उत्तर प्रदेश का जलीय जीव घोषित किया गया है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि अब दो तीन चीज़ें पता होनी चाहिए कि भारत में जो प्रोजेक्ट डॉल्फिन लाया गया है वो समुद्री और जो नदियों की जो डॉल्फिन है उन दोनों के संरक्षण के प्रोटेक्ट के लिए लाया गया है, ठीक है, प्रोजेक्ट डॉल्फिन। अब यहाँ पर नेशनल डॉल्फिन डे कब मनाया जाता है? फिफ्थ अक्टूबर को मनाया जाता है, आपको पता होना चाहिए, मैंने पहले भी पढ़ाया है। यहाँ पर आप देखेंगे पूरे विश्व में जो है मीठे पानी में पाई जाने वाली जो गंगे डॉल्फिन है वो चार डॉल्फिन प्रजातियां हैं। कौन-कौन सी हैं? पहले तो गंगे डॉल्फिन है, ठीक है, भारत में पाई जाती है। इसके बाद आप देखेंगे यांगत्से नदी में आपकी वेजी पाई जाती है डॉल्फिन, फिर इसके बाद सिंधु नदी में भुलन डॉल्फिन, और फिर आपकी अमेजन यानी कि लैटिन अमेरिका में पाई जाने वाली जो अमेजन नदी है उसमें बोटो डॉल्फिन पाई जाती है। तो ये चार जो है डॉल्फिन प्रजातियां हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। हो सकता है आपसे लिस्ट दे दें कि अलग-अलग डॉल्फिन के नाम दे दें और किस-किस देश से संबंधित है, किस-किस नदी पर काबिज है, तो याद रखना है, भूलेंगे नहीं। पेज नंबर 26 जब आप खोलेंगे इस पेज पर तो वहाँ पर गंगे डॉल्फिन उत्तर प्रदेश का जलीय जीव के बारे में बताया गया है, वहाँ पर डिटेल में वही सब चीज़ें जो अभी मैंने बोली है आपको, मैं पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। अब स्मरणीय तथ्य के अंतर्गत देखेंगे कि ग्यारह दे-, दक्षिण अमेरिका के 11 देशों ने विश्व की नदी डॉल्फिन की 6 जीवित प्रजातियों की विलुप्त होने को बचाने के लिए कोलंबिया की राजधानी बोगोटा में एक ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो कोलंबिया की राजधानी बोगोटा ये इंपॉर्टेंट हो जाती है इसके लिहाज से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, global declaration for river dolphin by 2030, ठीक है। ये क्या है कि इसमें 11 देश शामिल हैं, जैसे कि आपको किन किन देशों का ध्यान रखना है, बांग्लादेश, भारत, भारत के आसपास की चीज़ों को ध्यान रखें, नेपाल, पाकिस्तान, ठीक है। तो ये बांग्लादेश, नेपाल, भारत, पाकिस्तान और कोलंबिया तो है ही याद रखना है, क्योंकि उसकी राजधानी बोगोटा में ही इस जो है जो छः जीवित प्रजातियों के विलुप्त होने पर डॉल्फिन के यहाँ पर ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर हुआ नदी गंगे डॉल्फिन संरक्षण के वैश्विक घोषणा पर, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमें बेसिक चीज़ें याद रखनी है और डॉल्फिन की बात हो रही है तो भारत के संदर्भ में भी इसके बेसिक में जाना पड़ेगा आपको, ठीक है। क्यूएस जो है एशिया यूनिवर्सिटी रैंक्स क्या है, ये बड़ा अजीबोगरीब नाम है, ये देख लेना है यहाँ पर, ठीक है। ये ब्रिटिश कंपनी की द्वारा प्रकाशित किया जाता है, ठीक है। इस रैंकिंग को ब्रिटिश कंपनी के द्वारा प्रकाशित किया जाता है और एशिया के हर साल ऐसा होता है कि एशिया के शीर्ष विश्वविद्यालयों पर प्रकाश डालती है।
और इसमें जो है इसके रैंकिंग के तहत क्या होता है, जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं उनका मूल्यांकन 11 जो संकेतक इंडिकेटर्स हैं उनके आधार पर किया जाता है, ठीक है। इसमें देखेंगे इस रैंकिंग में सबसे ज़्यादा विश्वविद्यालय भारत के हैं, सबसे ज़्यादा विश्वविद्यालय भारत के 148 हैं, लेकिन एशिया के तीन शीर्ष विश्वविद्यालय 2024 की लिस्ट में चाइना का है, पेकिंग विश्वविद्यालय वो है मुख्य चाइना का है, ठीक है, मुख्य भूमि चाइना का है, तो याद रखना है। इसके बाद टॉप हंड्रेड में शामिल भारतीय विश्वविद्यालयों में आप देखेंगे, जैसे पहले नंबर पर एशियाई रैंकिंग में फोर्टी, लेकिन पहले नंबर पर है भारत में, अगर पहले नंबर पर देखा जाए इसके अंतर्गत तो आईआईटी बॉम्बे है, ठीक है, और इस और चालीसवीं रैंक एशियाई रैंक के हिसाब से तो है ही इसकी, ध्यान रखेंगे ना। एक बार देखो रिवाइज करेंगे ना जब बुक को तो चीज़ें याद हो जाएंगी, और बुक के साथ साथ जो मैं पढ़ा रही हूँ उसको साथ साथ बुक के वीडियो को देखते जाइए तो कन्फ्यूजन नहीं होगा आपको, ठीक है। इसके बाद रूस सी एफ ई संधि से बाहर हो गया है, तो ये क्या सी एफ ई क्या है आपका, conventional armed force in Europe, इससे ट्रीटी से बाहर हो गया है, अभी चर्चा में बना हुआ है। कानूनी रूप से देखेंगे कि सी एफ ई संधि क्या है, कानूनी रूप से बाध्यकारी अंतर्राष्ट्रीय संधि है। इसमें क्या कहा गया था, उन राष्ट्रों के द्वारा इसको बनाया गया था जो उस समय नाटो और वार्सा संधि, तो नार्सो ना, नाटो और वार्सा पैक्ट जो है आप बता सकते हैं कब कब आया था, तो इसके सदस्य थे इसके अंतर्गत। इसमें क्या था कि इसमें बोला गया था कि रूस कि सी एफ ई संधि ने यूरोप के पारंपरिक सैन्य उपकरणों की पांच प्रमुख श्रेणियों, टैंक, बख्तरबंद और युद्धक वाहन, तोपखाने, लड़ाकू हेलीकॉप्टर और लड़ाकू विमान पर सीमाएं निर्धारित की गई हैं। शीत युद्ध के काल के अंतिम वर्षों में हुए यूरोप में पारंपरिक सशस्त्र बलों पर संधि को यूरोपीय सुरक्षा की आधारशिला के रूप में भी जाना जाता है। इसमें बैन लगाने की बात की गई थी, लेकिन उसके अगेंस्ट काम कर रहा है रशिया, इसलिए यहाँ पर इसकी संधि से उसको बाहर कर दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर सी एफ यानी संधि का पूर्ण जो नाम है वो treaty on conventional arm forces Europe है। थोड़ा सा देखने लायक है, बस थोड़ा देखना है। इसके बाद आता है ग्वालियर और कोकी कोझिकोड you C C N में शामिल हो गया है। देखिए क्या है ये, देखिए अगला टॉपिक है ग्वालियर एवं कोकी कोझिकोड you C C N में शामिल, यानी इनको you C C N में शामिल कर लिया गया। You C C N मतलब यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में, ठीक है। इसके अंतर्गत क्या है, इसका उद्देश्य क्या है कि ऐसे शहरों के मध्य सहयोग को बढ़ावा देने का उद्देश्य किया गया है जिन्होंने आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और पर्यावरणीय स्तर पर सतत विकास और एक रणनीतिक घटक के रूप में रचनात्मक जो है मान्यता प्रदान की हो। इसमें सात रचनात्मक क्षेत्रों को कवर किया जाता है इसके अंतर्गत। वो क्या क्या है, जैसे कि शिल्प एवं लोक कलाएं हैं, मीडिया आर्ट है, फिल्म है, डिज़ाइन है, पाक कला, साहित्य और संगीत है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ है कि 31 अक्टूबर को विश्व शहर दिवस वाले दिन, 31 अक्टूबर को और भी क्या मनाया जाता है भारत में, राष्ट्रीय एकता दिवस, ठीक है। तो विश्व शहर दिवस या फिर राष्ट्रीय एकता दिवस के दिन, लेकिन आप विश्व शहर दिवस के नाम पे ही टिक लगाएंगे, ठीक है। विश्व शहर दिवस 31 अक्टूबर को जो है पचपन शहरों को यूनेस्को के रचनात्मक शहरों के नेटवर्क में शामिल कर लिया गया है। अब यहाँ पर आगे देखेंगे क्या कह रहे हैं कि ये जो इसमें दो जो भारतीय शहर है वो है कोझिकोड और ग्वालियर है, ठीक है। और ग्वालियर को संगीत के क्षेत्र में, क्योंकि इसमें सात जो क्रिएटिव क्षेत्र जो रखे गए हैं उसमें कौन कौन से क्रिएटिव क्षेत्र हैं? शिल्प एवं लोक कला, मीडिया आर्ट, फ़िल्म, डिज़ाइन, पाक कला, साहित्य और संगीत है। तो ग्वालियर को संगीत के क्षेत्र में, जबकि कोझिकोड को साहित्य के क्षेत्र में यूनेस्को की रचनात्मक शहरों में शामिल किया गया है। वहीं आप देखेंगे इसमें जयपुर को 2015 में, मतलब पिछले वर्षों में और विगत वर्षों में जयपुर को शिल्प एवं लोक कला के लिए, वाराणसी को संगीत के क्षेत्र में, चेन्नई को संगीत के क्षेत्र में, हैदराबाद को पाक कला के क्षेत्र में और श्रीनगर को शिल्पकला के क्षेत्र में शामिल किया गया था, ठीक है। अब इसमें क्या है, भारतीय जो है भारतीय शहरों को कुल आठ इसमें हो गई यूनेस्को के रचनात्मक शहरों के नेटवर्क में। भारत के जो शामिल शहर हैं वो आठ हो गए हैं टोटल, ठीक है। और ग्वालियर मध्य प्रदेश को यूनेस्को के संगीत के शहर के रूप में मान्यता भी प्रदान की गई है। और वहीं आप देखेंगे ग्वालियर की ये जो ख्याति संगीत के क्षेत्र में जो संग, संगीत सम्राट तानसेन और बैजू बावरा के कारण इसको इसमें इसके अंतर्गत रखा गया है, ठीक है। इसके बाद कोकी जो कोझिकोड जो केरल में यूनेस्को के साहित्य के शहर के लिटरेचर के सिटी के रूप में रखा गया। ऊपर हमने ये चीज़ देखी थी, तो दो चीज़ें हमें इसमें याद रखनी होंगी, को, कोझिकोड और ग्वालियर। ग्वालियर को संगीत के लिए, कोझिकोड को साहित्य के शहर के अंतर्गत इसके लिए रखा गया है। इसके बाद यहाँ पर आपका ये इंपॉर्टेंट हो जाता है इसराइल फ़िलिस्तीन विवाद। तो इसमें देखेंगे कि इस्लाम, इस ईसाई और यहूदी धर्मों के इस क्षेत्र से संबंधित अपने अपने यहाँ पर ही दावे करते हैं। और यहाँ पर दो तीन चीज़ें हमें जो याद रखनी, बहुत चर्चा में हमेशा बना रहा था कि इसमें जो है हमास के द्वारा इसराइल पर किए गए हमले को ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड नाम दिया गया। हमास ने जो इसराइल पर हमला किया था उस ऑपरेशन का नाम क्या था? ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड था, ठीक है। इस ऑपरेशन के सांकेतिक अर्थ इसराइल के द्वारा पवित्र अल अक्सा मस्जिद पर की गई इसराइली बर्बरता का उत्तर देना था, ठीक है। इसके प्रत्युत्तर में इसराइल ने क्या किया, ऑपरेशन आयरन स्वार्ड्स नामक अभियान चलाया था, किसके लिए? हमास के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि 27 अक्टूबर 2023 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने गाजा पट्टी में मानवीय सहायता की निर्बाध पहुंच और इसराइल हमास संघर्ष को रोकने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया था। किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा। और भारत इसमें मतदान में अनुपस्थित रहा था, ठीक है, ना उसके पक्ष में था ना उसके विपक्ष में था। इस प्रस्ताव का विरोध करने वाले देशों में इसराइल और अमेरिका भी शामिल रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर कह रहे हैं इसराइल फ़िलिस्तीन क्षेत्र में टू स्टेट्स थ्योरी का समर्थन करता है भारत। क्या है, जो इसराइल फ़िलिस्तीन के क्षेत्र का जो मुद्दा हुआ था उसमें भारत टू स्टेट थ्योरी का समर्थन करता है। तो टू स्टेट थ्योरी के बारे में आपसे पूछे तो आप ध्यान रखना है कि ये एक स्वतंत्र संप्रभु फ़िलिस्तीन का पक्ष समाहित है इसमें, ठीक है। टू स्टेट थ्योरी जो भारत ने इसराइल फ़िलिस्तीन के क्षेत्र में अपनाई थी।
और यहाँ पर आपने देखा होगा R O A R O में, यहाँ पर आप ध्यान देंगे R O A R O में आपसे ऑपरेशन अजय के बारे में पूछा गया था, ठीक है। तो इसराइल से भारत के नागरिकों को सुरक्षित निकालने के लिए ऑपरेशन अजय को चलाया गया था। ये प्रश्न आपका R O A R O में भी पूछा गया है। क्लियर है यहाँ तक? आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक आपका यहाँ पर क्या कहता है, धोरजो सर्वा सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव है। सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव यानी कि बेस्ट टूरिज्म विलेज का नाम क्या है, या धोरडो। तो क्या है, संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन पर्यटन संगठन U N W T O की एक पहल है ये, और इसके अंतर्गत जो है धोरडो को इसमें शामिल किया गया है। धोरडो के बारे में यहाँ देखते हैं कि यहाँ पर कह रहे हैं कि धोरडो जो है 2023 में, यहाँ पर देखिए लिखा गया होगा, इसके नीचे आते हैं, देखिए इसके बाद कह रहे हैं कि धोरडो जो है 2023 में, ठीक है, 2023 में से पहले 2021 में पोचमपल्ली तेलंगाना का सबसे सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव चयनित किया गया था, जबकि 2023 में धोरडो को किया गया, धोरडो को इसके अंतर्गत रखा गया है। और ये आप देखेंगे कि भारत के पो, पोचमपल्ली को यहाँ की सर्वश्रेष्ठ साड़ियों के लिए भारत के सिल्क शहर कहा जाता है। पोचमपल्ली जिसको 2021 में सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव रखा गया था, तो तेलंगाना में है ये। और भारत के मारडा मध्य प्रदेश के U N W T O सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव अपग्रेड कार्यक्रम की सूची में शामिल किया गया। इंपॉर्टेंट बस ये धोरडो के बारे में, ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इंपॉर्टेंट है आपका यहाँ पर वैश्विक पेंशन सूचकांक जो है ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। वैश्विक पेंशन सूचकांक क्या क्या है यहाँ पर, यहाँ पर कह रहे हैं कि ये एक सर्वेक्षण है। क्या है, एक ये सर्वेक्षण है जिसमें भारत को पैंतालीसवां स्थान इसके अंतर्गत, भारत को पैंतालीसवां स्थान इसके अंतर्गत मिला हुआ है। और ये सूचकांक जो है विश्व पेंशन सूचकांक, ये Monash centre for financial studies के द्वारा मर्सर के सहयोग से C F F C F A संस्थान द्वारा प्रायोजित एक सर्वेक्षण है, सर्वे है, जिसमें भारत का स्थान पैंतालीसवां स्थान है वैश्विक जो है स्तर पर, ठीक है। यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है वैश्विक भूख भूख सूचकांक, ठीक है। देखिए जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है ना, इसमें क्या है कि इसमें चार सूचकांक होते हैं किसके बेसिस पर ये जो तय किया जाता है कि कौन कि, कितनी भुखमरी से जो है उसके चार संकेतक हैं, जैसे कि अल्प पोषण, ठीक है, यानी कि अंडर न्यूट्रिशमेंट, इसका दुबलापन, चाइल्ड वास्टिंग, बाल ठिगनापन, चाइल्ड स्टनिंग, बाल मृत्यु दर, चाइल्ड मोर्टेलिटी, ठीक है। इस आधारित आधार पर जो है वैश्विक भूख सूचकांक को तैयार किया जाता है। जहाँ पर ये ध्यान रखना, ये लाइन सीधे सीधे प्रश्न में पूछी जाती है स्टेटमेंट के तौर पर, जिसमें शून्य सबसे अच्छा स्कोर माना जाता है जबकि सौ सबसे खराब स्कोर माना जाता है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से इनका भुखमरी की तीव्रता का आकलन किया जाता है। निम्न सबसे लो, ठीक है, विश्व जो अपना आता है पूरा विश्व उसमें मॉडरेट के अंतर्गत आता है, मध्यम मतलब ठीक ठाक स्थिति है, ना बहुत ख़राब ना बहुत अच्छी, ठीक है। जबकि भारत अपना गंभीर इस इसके अंतर्गत आता है, गंभीर स्कोर के, सीरियस स्कोर के अंतर्गत अपना भारत आता है, ठीक है, गंभीर स्थिति के अंतर्गत आता है।
ये जो सूचकांक है इसका अठारहवां वार्षिक संस्करण है। मेन इसका ध्यान रखना है, इसकी थीम क्या है। खाद्य प्रणालियों के आकार देने में युवाओं की शक्ति, the power of youth in shaping food system, इसका विषय थीम है। इस बार का जो वैश्विक भूख सूचकांक है 2023 का, तो उसकी थीम याद कर लीजिएगा। थीम से प्रश्न इस बार 100% आएंगे, है ना, क्योंकि हर बार आते हैं। इसके बाद यहाँ पर और क्या चीज़ कह रहे हैं वो हम यहाँ पर देख लेते हैं इसके संदर्भ में। देखिए, वैश्विक भूख सूचकांक जो यहाँ पर आपका टर्म दिया गया है, इसके अनुसार 2023 के अनुसार वैश्विक स्तर पर कोई भी देश भुखमरी की चरम यानी कि एक्सट्रीमली अलार्मिंग स्थिति में नहीं है। क्योंकि हमने अभी देखा कि इसको मापने के कुछ आप देखें चार संकेतक थे, जैसे कि अल्पपोषण, बाल दुबलापन, बाल ठिगनापन, बाल मृत्यु दर, ठीक है। इसके बाद हमने देखा कि 9.9 से यहाँ पर काफ़ी स्कोर दिए गए थे कि ये मॉडरेट है, लो है, सीरियस है, अलार्मिंग है। तो अलार्मिंग में अभी तक विश्व का कोई भी देश नहीं इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। बस इसमें इतना इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखना है कि ब्रिक्स देशों की स्थिति में भारत कौन से स्थान पर है, कौन सा रैंक है, 111 है। ये इतना याद रखना है आपको, ठीक है। अंतिम तीन देश देखे जाएँ तो इसमें आप देखेंगे 125 रैंक आपकी मध्य अफ्रीका गणराज्य की है, जो सबसे हाईएस्ट है, क्योंकि 100 ऊपर चले जाएंगे तो मतलब बुरी स्थिति में है, हाँ ठीक है। भारत अपना उससे भी बुरी स्थिति में है, ठीक है। और भारत की रैंकिंग जो है एक सौ ग्यारहवीं है वैश्विक भूख सूचकांक के अंतर्गत। ज़ीरो मतलब सबसे अच्छा स्कोर और सौ मतलब सबसे बुरा स्कोर। तो अब आप देख लीजिए भारत की स्थिति क्या है। भारत का स्कोर यहाँ भुखमरी की गंभीर स्थिति को प्रदर्शित करता है। अब आते हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर, नोबेल पुरस्कार 2023। नोबेल पुरस्कार जो है वो अल्फ्रेड नोबेल के उस पर जो है नोबेल पुरस्कार के संस्थापक रहे हैं, ठीक है। नोबेल पुरस्कार कई क्षेत्रों में दिया जाता है, जैसे कि प्रशासित भौतिकी, रसायन, चिकित्सा, साहित्य, शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 1901 से प्रदान किए जाते हैं, ठीक है। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार की स्थापना जो है स्वेरिजेस रिक्सबैंक्स के द्वारा शुरू की गई थी। खैर इतना डीप में नहीं जाना है हमें, मेन हमें ध्यान रखना है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा नोबेल पुरस्कार अच्छे से रटना है। देखिए अर्थशास्त्र के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार 2023 का दिया गया उनका नाम है क्लाडिया गोल्डन, ठीक है। क्या नाम है उनका? क्लाडिया गोल्डन है। और क्लाडिया गोल्डन अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार जीतने वाली तीसरी महिला है, यानी कि पहली महिला तो नहीं है। तो पहली जो थी 2009 में जिनको एलिनॉर ऑस्ट्रोम को दिया गया था, 2019 में एस्थर डफलो को दिया था। इंपॉर्टेंट यहाँ पर सिर्फ इतना है कि क्लॉडिया गोल्डन को अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। अब यह इनके बारे में क्या कहा गया है कि ये जो क्लॉडिया गोल्डन है ये अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार की पहली ऐसी महिला विजेता है जिन्होंने पुरस्कार अकेले जीता। देखिए जब रसायन का पढ़ेंगे, ठीक है, चिकित्सा का पढ़ेंगे, कई जगह पे आप पढ़ेंगे वहाँ पर ग्रुप में दिए जाते हैं, क्योंकि इतने बड़े जो रिसर्च होते हैं वो सिंगल से तो होते नहीं हैं। तो अभी तक जितने भी यहाँ इसमें पुरस्कार दिए गए हैं अर्थशास्त्र में वो ग्रुप में दिए गए हैं, लेकिन पहली बार ऐसी ये महिला है जिनको सोलो मतलब अकेले के लिए ये विजेता इसमें घोषित हुई है, ठीक है। पहली दो महिला विजेताओं ने पुरस्कार संयुक्त रूप से जीता था, जबकि ये जो कह रहे हैं ना कि ये तीसरी महिला है। इसके बाद यहाँ पर कह रहे हैं कि इन्होंने इन्होंने अब किस पर्पज़ से इनको ये दिया गया है? तो इन्होंने महिलाओं के संदर्भ में लेबर मार्केट के परिणामों के बारे में हमारी समझ को उन्नत करने के लिए पुरस्कार दिया है। उन्होंने कई सदियों की अवधि में महिलाओं की आय और श्रम बाजार में उनकी भागीदारी से संबंधित पहला व्यापक विवरण प्रदान किया। मतलब महिलाओं के संदर्भ में श्रम मार्केट के अंतर्गत उनके बारे में हमें जानकारी और प्रदान की है। तो ये जो है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में क्लॉडिया गोल्डन को ये पुरस्कार प्रदान हुआ है। किस संदर्भ में हुआ है यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद इन्होंने क्या नाम है क्लॉडिया गोल्डन ने कुछ पुस्तकें भी प्रकाशित हुई हैं इनकी, जैसे 1990 में ध्यान रखना पुस्तकों से प्रश्न आते हैं और नोबेल पुरस्कार विजेता रही हैं तो हो सकता है इससे आ जाए। 1990 में इनकी जो पुस्तक थी वो थी understanding the gender gap in economic history of American women. देखिए यहाँ पर भी वुमेन जेंडर गैप इसकी बात करें तो ट्रिक से याद रखना है। फिर 2021 में इन्होंने अपनी पुस्तक प्रकाशित कराई थी करियर एंड फैमिली। तो कैसे वुमेन्स जो है फैमिली और करियर के साथ अपनी चीज़ों को चला के लेके चलती, कुछ इस तरह से आप याद रख सकते हैं। इनकी दो पुस्तकें का नाम यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट आता है नोबेल शांति पुरस्कार। अभी हमने देखा अर्थशास्त्र पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार अर्थशास्त्र का, ठीक है। अब नोबेल शांति पुरस्कार शांति के लिए, ठीक है, शांति के लिए नॉर्वे स्थित द नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी द्वारा वर्ष 2023 में नोबेल पुरस्कार शुरू किया गया था। इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट क्या है, ये पुरस्कार ईरान की नरगिस मोहम्मदी मोहम्मदी, ठीक है, नरगिस फाखरी जैसे मुझे नहीं पता एग्जैक्ट नाम क्या है उस एक्ट्रेस का, तो ईरान की नरगिस को ना शांति पुरस्कार दिया गया है। और ईरान की क्या है ये नरगिस जो नरगिस ने क्या किया था, किस पर्पज से इनको पुरस्कार दिया है? ये पुरस्कार ईरान में महिलाओं के उत्पीड़न के विरुद्ध लड़ाई और सभी के लिए मानवाधिकारों की स्वतंत्रता को बढ़ावा देने के प्रयासों के लिए इनको दिया गया है। और नरगिस मोहम्मदी एक मानवाधिकारी कार्य करती रही हैं और इनको नरगिस को कैद भी हुई थी, इसके बाद इनको ये पुरस्कार से नवाजा गया है, ठीक है। नरगिस मोहम्मदी नोबेल पुरस्कार शांति पुरस्कार जीतने वाली विश्व की 19वीं और ईरान की दूसरी महिला है, यानी कि ईरान की कोई पहली महिला रही है जिन्होंने ये पुरस्कार जीता है। तो 2003 में ईरान की शिरोन एवादी ने ये शांति पुरस्कार जीता था, ठीक है। ईरानी महिला बनी है, लेकिन पहली बार अभी देखेंगे नरगिस मोहम्मदी जो मोहम्मदी जो है उन्हें नोबेल शांति पुरस्कार इस साल दिया गया जो कि ईरान की और ईरान की महिलाओं के उत्पीड़न के विरुद्ध आवाज़ उठाने के लिए उनको ये पुरस्कार दिया गया है। वो जेल भी गई थी इसके कार्य के लिए, ठीक है। इसके बाद साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार में आप देखेंगे तो नॉर्वेजियन लेखक जॉन ओलाफ फोर्से को ये प्रदान किया गया है, यहाँ पर याद रखना है। इनको क्यों दिया गया? इनके अभिनव नाटकों और जो प्रोज हैं, जो गद्य हैं, उनसे प्रदान किया गया है, जो अनकही भावनाओं को आवाज़ देते हैं, मतलब नाटक के थ्रू ऐसी चीज़ें कह देते हैं जिनको शब्द नहीं दिए जा सकते थे, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे 1983 में इनका पहला उपन्यास आया था राउट्स राउट्स स्वाट, यानी कि रेड ब्लैक, ठीक है, रेड ब्लैक प्रकाशित हुआ था 1983 में। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि फारसी मिनिमलिज्म, ठीक है, उसे फारसी मिनिमलिज्म के नाम से भी जाना जाता है। आप देख लेना, इसको पढ़ लेना है, ठीक है। इसके बाद रसायन विज्ञान का जो नोबेल पुरस्कार है इसको यहाँ ध्यान देना है। रसायन विज्ञान का जो नोबेल पुरस्कार है वो आप देखेंगे किसको दिया गया है इस वर्ष दो हज़ार तेईस में। तो इसको संयुक्त रूप से देखिए, अब भाई रसायन विज्ञान की बात करें तो लॉजिकली सिंगल से तो कुछ होना नहीं है, अरे ऐसा नहीं कि हो नहीं सकता, लेकिन बहुत टफ चीज़ें हैं भाई, बहुत टफ चीज़ें हैं, ठीक है। तो उसके लिए संयुक्त रूप से वैज्ञानिक को ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। कौन कौन है? बावेंडी, ब्रूस और एकिमा, एकिमोव, ठीक है, बावेंडी, ब्रूस और ई से, ठीक है, ई से क्या है? एकिमोव। तो इस तरह से आप कुछ ट्रिक बना के याद रख सकते हैं, क्लियर है इसमें। इसके बाद कह रहे हैं कि अब किस वजह से इनको पुरस्कार प्रदान किया गया है, तो ये पुरस्कार क्वांटम डॉट्स याद रखना है, ये पुरस्कार क्वांटम डॉट्स की खोज और संश्लेषण के लिए ये दिया गया है। अब यहाँ पर क्वांटम डॉट्स की अगर हम बात करें तो क्वांटम डॉट्स क्या होता है, हो सकता है आपसे यहाँ से प्रश्न पूछ लें। तो प्रेजेंट टाइम में आप देखेंगे, प्रेजेंट टाइम क्या वैसे भी क्वांटम डॉट्स का जो प्रयोग है वो क्यू एल ई डी तकनीक पर, यानी कि कंप्यूटर मॉनिटरों और टेलीविज़न स्क्रीन को प्रकाशित करने के लिए किया जाता है। इवन एल ई डी लैंप में भी इसका प्रयोग किया जाता है। और, और तो और ये पेशेंट के शरीर से ट्यूमर वाले जो टिश्यूज़ होते हैं उनको हटाने में भी क्लियर लाइट के से चिकित्सकों के मार्गदर्शन इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे हो सकता है क्वांटम डॉट्स का प्रयोग किन किन चीज़ों में होता है पूछ लिया जाए, तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए, यहाँ से भी डायरेक्ट स्टेटमेंट बन जाएंगे, है ना। इसके बाद आप देखेंगे क्वांटम डॉट्स के बारे में हमने देखा कि इसकी खोज और संश्लेषण के लिए एकिमोव, ब्रूस और बावेंडी को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। कौन सा पुरस्कार? रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार। अब आता है दूसरा आपका भौतिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार, ठीक है। तो ये भी क्या है, भौतिक विज्ञान का जो नोबेल पुरस्कार है वो किसको दिया गया है, यहाँ पर देखते हैं, वो भी तीन लोगों को यहाँ पर दिया गया है। तो कौन कौन? पियरे एगोस्टिनी, ठीक है, फेरेंक क्राउज, क्राउज्ड, तो एनी एल हुइलियर, ठीक है। थोड़ा सा ट्रिक देखिए अपनी बनाई है, याद करिए, कोई ट्रिक बनाते तो हमें भी शेयर करिएगा, है ना। अब इनको किस पर्पज से दिया गया, तो ये जो पुरस्कार है पदार्थ में इलेक्ट्रॉन गतिशीलता के अध्ययन के लिए प्रकाश के एंटोसेकंड पल्स उत्पन्न करने के लिए ये दिया गया है। तो एंटोसेकंड जो पल्स यहाँ पर कह रहे हैं वो भौतिकी वैज्ञानिकों को बहुत ही सूक्ष्म समांतरण के लिए अति सूक्ष्म कणों और प्रक्रियाओं के अध्ययन के अवसर पर प्रदान करता है। और अगर बोला जाए एक एंटोसेकंड कितने सेकंड के बराबर होता है, तो एक एंटोसेकंड एज इक्वल टू एक, एक femtosecond ten to the power minus eighteen second के बराबर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप नहीं तो आप जब फिजिक्स पढ़ेंगे, पढ़ेंगे तो वहाँ पर ढूंढते रह जाएंगे। तो ये प्रश्न आपका यहाँ से भी बन सकता है। वन एंटो सेकेंड जो है ten to the power minus eighteen second के समतुल्य होता है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद अगला क्या आपका कहता है, अगला कहता है चिकित्सा विज्ञान का नोबेल पुरस्कार। तो इस क्षेत्र में किसको दिया गया है, तो चिकित्सा विज्ञान का ये जो प्राइज़ होता है वो साइकोलॉजी साइकोलॉजी और मेडिसिन के लिए दिया, दिया जाता है। इसमें भी दो लोगों को दिया गया है, वो है कैंटालिन कारिको और ड्रू ड्रू वीसमैन, ठीक है। और कोविड नाइन्टीन की खोज के इन्होंने क्या किया था, एम आर एन ए के एम आर एन ए टीकों के विकास के लिए महत्वपूर्ण ये साबित हुआ था कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध, इसलिए इनको ये दिया जाता है, दिया गया है। ये पुरस्कार जो है न्यूक्लियोसाइड आधार संसाधनों से संबंधित उनकी खोजों के लिए प्रदान किया जाएगा, जो कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध प्रभावी एम आर एन ए टीकों का विकास में सक्षम बनाया है, ठीक है। इसके उत्पादन में अगर आप डीप में जाएंगे ना, अन्य टीकों की तरह एम आर एन ए टीके भी एंटीबॉडी का उत्पादन उत्पादन करने के लिए ये इम्यून सिस्टम को एक्टिव करने का प्रयास करते हैं, जिससे किसी जीवित यानी कि लाइव वायरस के संक्रमण से मुकाबला करने में मदद मिलती है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो आज जो है अपनी इस वीडियो को आप अपन इधर ही समाप्त करते हैं। कल जब आएंगे तो वैश्विक नवाचार सूचकांक से शुरू करेंगे और कल हम पूरा जो है जितना भी बचा हुआ आपका इंटरनेशनल रिलेशन का पार्ट है उसको कंप्लीट कर लेंगे फटाफट। तो कल आपके सारे लेक्चर्स इसके कंप्लीट हो जाएंगे। फिर जल्द ही हम एक से दो दिन में क्या करेंगे, इसके एम सी क्यूज़ को शुरू करेंगे। जो आज तक आपने अब तक पढ़ा है या कल तक जो भी आप पढ़ेंगे उससे संबंधित जितने एम सी क्यूज़ पॉसिबल हैं उसको लाया जाएगा, ताकि आपकी और प्रैक्टिस हो सके, ठीक है। चलिए कल मिलते हैं।